यह है दुमरिया घाट यह सबसे पहले आपको बस से यहाँ प्याना होगा बस से अगर आप यहाँ पहुँच जाते हैं तो दुमरिया घाट के शारव से आप देख सकते हैं कि किस तरह से दिखता है यहीं पर आपको उतर जाना है बस से और यहाँ पर आपको एक लोकेशन भी दिया हुआ है डुमर्य घाट के पास ही जो है आपका जो है राइट साइड में जो है एक मंदिर है वो मंदिर आपका जो है चिनहासिक रूप में है कि आपको यहीं उतरना है आप सही जगा उतरे हैं कि नहीं यह आपको पहचान करवाएगा डुमर्य घाट के पास उतरने के सामने देख रहे हैं जो आदवी आ रहे हैं हो साइट में आपको जाना है वहाँ पे क्या होगा tempo में लगा tempo से हम लोग से चलेंगे college कोज़ की और दोस्तों कॉलेज के ओर जाने के लिए यापको टेमप ठार लेना को टेमप जो है आपको सौरपया से लेकर 80 रुपया तक लेगी रेजरब में क्योंकि मिंगे टेमप ऐसे रही बिना रिजर्ब के, अब मान के चलिए आप पैदल भी जा सकते हैं, तीन से चार किलो मेटर पढ़ता है, अब तीन चार किलो मेटर अगर पैदल चार सकते हैं, अब अराम से पैदल भी निकल जाएए, कोई दीकत नहीं होगा, आप जो रास्ता दीख रहा है वीडियो में, किराया दिये हैं, 60 रुपिया, जिसमें हम लोग 2-3-4 मिल कर जा रहे हैं, अब यहां से आपको कॉलेज दिखेगा, कॉलेज के पास जाने के लिए थोड़ा सा टाइम तो लगे गहीं, आपको जाने के लिए, जैसा कि आप देख रहे हैं, चारों सरफ हर्याली हर्याली ही द औन दिकी आप जाने करें तो, और यहां पे देखिये हम लोग कॉलेज के तरफ देख रहे हैं, कि पहुँच गए है, यह है विकेणिस गोपाल गंच कॉलेज, जहा पे आप हम आना चाहते थे, वहां पे आप पहुँच चुके हैं, यह है आपका विकेणिस गॉलेज का मिन और हम लोग यहां पर पहुंच गए हैं,